सो फ्रेंड्स ये जो है वो एक air cooler है, जिसको आपने कहीं ना कहीं तो देखा ही होगा। बट क्या फ्रेंड्स आप जानते हो कि ये air cooler जो होता है वो Work कैसे करता है और उसके अंदर कौन कौन से पार्ट्स होते हैं? तो चलिए आज इस वीडियो में हम थ्री एनिमेशन की हेल्प से पूरा air cooler के बारे में समझने वाले हैं। सो फ्रेंड्स air cooler जो है वो एक वाटर इवापोरेशन के प्रिंसिपल पे Work करने वाली डिवाइस है। अब गाइस इसको आसान भाषा में हम आगे समझेंगे। वो समझने से पहले हम समझते हैं कि ये air cooler जो है वो मेनली बना कौन कौन से कंपोनेंट से रहता है। जिसमें सबसे पहले ये जो है वो एक वाटर टैंक है, मतलब कि ये जो टैंक है उसके अंदर नॉर्मली वाटर फील्ड रहता है। फिर बाद में इस टैंक के इनसाइड कुछ इस तरह से एक छोटा सा वाटर पंप रहता है। अब ये पंप का मेन काम क्या होता है गाइस कि जो वाटर टैंक में मौजूद वाटर जो है उसको पंप करके ऊपर की साइड पे भेजने का काम होता है। और फ्रेंड्स ये पंप जो है उसका ये जो पाइप है वो सक्शन पाइप है, मतलब कि यहाँ से ये पंप जो है वो वाटर को खींचेगा एंड ये जो दूसरा जो पाइप है वो गाइस वाटर डिस्चार्ज का है, मतलब कि यहाँ से वो प्रेशराइज वाटर जो है वो ऊपर की साइड फेंकेगा। तो ये काम ये वाटर पंप करता है। अब गाइस क्या होगा कि जैसे ही पंप ऑन होगा तो वाटर टैंक के इनसाइड जो भी वाटर है उसको वो सक करके कुछ इस तरह ऊपर की साइड शिफ्ट करेगा। अब ये जो वाटर ऊपर पहुंचता है उसके साथ एक ये वाटर स्प्रेडिंग पाइप लगा रहता है। अब ये जो पाइप है वो वाटर को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करने का काम करता है। बाद में जस्ट ये पाइप के नीचे की साइड एक इवापोरेटिंग पेड लगा रहता है, वो कुछ इस टाइप का दिखता है। अब फ्रेंड्स ये इवापोरेटिंग पेड जो है वो बना रहता है सेल्यूलोज एंड सिंथेटिक मटेरियल से और इसका जो शेप होता है वो Honeycomb शेप का ये बना रहता है, जिससे क्या होता है कि जब भी आप वाटर को पंप करके इसके ऊपर स्प्रे करो तो क्या होगा कि वाटर जो है इसके अंदर स्टोर हो जाए, थोड़ा थोड़ा वाटर जो स्टोर हो जाए, जैसे जैसे Honeycomb में हनी जो स्टोर होता है वैसे इसके Honeycomb के अंदर वाटर स्टोर हो जाए, इसके लिए उसका शेप Honeycomb रहता है। फिर नेक्स्ट केस क्या होता है कि इसके आगे की साइड पे एक कुछ इस तरह से एक ब्लोअर फैन लगाया जाता है। अब जैसे ही air cooler को ELCTRICAL सप्लाई मिलेगा तो क्या होगा कि सबसे पहले ये जो वाटर पंप जो है वो स्टार्ट होगा और वो क्या करेगा कि जो वाटर टैंक में मौजूद पानी जो है, वाटर जो है उसको पंप करके ऊपर की साइड शिफ्ट करेगा एंड ये जो पंपिंग हुआ वाटर जो है वो स्प्रे होके ये पूरा जो आपका इवापोरेटिंग पेड जो है उसको गीला कर देगा। फिर नेक्स्ट ये जो ब्लोअर फैन है वो भी साथ ही में ऑन हो जाएगा और ये ब्लोअर फैन जो है उसका मेन पर्पस का क्या होता है कि वो जो एयर जो है उसको सक करने का काम करता है, मतलब कि बाहर की जो हॉट एयर जो है उसको वो पहले हॉट एयर को सक करेगा और वो जो हॉट एयर जो है वो इवापोरेटिंग पेड़ में से पास होगी। इवापोरेटिंग पेड़ के बाहर जो भी एयर निकलेगी वो कूल डाउन होके एयर निकलेगी।
बाद में ये कूल डाउन एयर जो है उसको फोर्सली ये जो फैन है, फैन ब्लोअर जो है वो डायरेक्टली बाहर की साइड फेंक के डिस्ट्रीब्यूट कर देगा। फिर उसके बाद में लास्ट में ये ब्लोअर के बैक साइड पे कुछ इस तरह से बैक कवर लगा दिया जाता है और ये बैक कवर के अंदर कुछ इस तरह से होल रहेंगे। वो क्या करेंगे, वो एयर को आसानी से अंदर आने के लिए ये होल रखे रहते हैं। एंड then बाद में उसके ऊपर ये फ्रंट कवर लगा दिया जाता है कुछ इस तरह से एंड हमारा पूरा air cooler जो है वो बन के रेडी हो जाता है।